नमस्कार दोस्तों, Elec Engineer में आपका स्वागत है। और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि multimeter से हम current कैसे चेक करते हैं। तो जैसा कि आपको पता होगा कि दो तरह के जो है वो इलेक्ट्रिसिटी होती है। एक डीसी इलेक्ट्रिसिटी होती है जो हमारे इस तरह के सर्किट बोर्ड में होती है या हमारे जो छोटे इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंट होते हैं उनके अंदर यूज़ होती है। और एक AC होती है जो हमारे घर में जो पावर सप्लाई आती है, जैसे इस तरह की आ, इस तरह की जो पावर सप्लाई हमारे घर में आती है ये AC होती है। तो दोनों में जो है वो अलग-अलग तरह का current होता है। तो आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि दोनों के current को आप किस तरह से चेक कर सकते हैं। तो चेक करने का तरीका दोनों का सेम है, लेकिन कुछ multimeter जो होते हैं वो AC current चेक नहीं कर सकते हैं, कुछ होते हैं जो AC current चेक कर सकते हैं। तो वो हम देखेंगे कि कौन सा कैसे आपको पता लगता है। तो, तो सबसे पहले हम देखते हैं कि डीसी कैसे चेक करते हैं। तो मान लीजिए ये आपका एक कोई सर्किट बोर्ड है, ठीक है, और मान लीजिए आपने उसमें इस तरह से कुछ current करके एक छोटी सी एलईडी जला रखी है। बहुत सिंपल सा सर्किट है। देखिए यहाँ से ये रेड केबल आ रहा है और ये रेड केबल ये इसके थ्रू यहाँ से ये रेजिस्टेंस में आ रहा है और रेजिस्टेंस के थ्रू वापस जा रहा है। ये सारी चीजें किसी और चीज के लिए लगी हुई है, इन सबको अभी जो है आप इग्नोर कीजिए। सर्किट इतना सा है बस, बैटरी है, बैटरी से current, रजिस्टर के थ्रू एलईडी, एलईडी जल रही है, बस इतना सा है। अभी अगर हमको जब current चेक करना होता तो सबसे पहले देखिए ये डीसी है, पहले आपको पता होना चाहिए कि डीसी है या AC है। तो सर्किट बोर्ड वगैरह में हम डीसी यूज करते हैं। तो इस तरह का आपका जो multimeter होता है उसमें आप देखिए वी मतलब वोल्टेज, देखिए वोल्टेज, ये जो स्ट्रेट लाइन होती है इसके आगे और डॉट डॉट डॉट, इसका मतलब डीसी होता है। और ऐसे जो ये टिल्डा का साइन बना होता है ऐसे करके, ये देखिए यहाँ पे, इसका मतलब होता है AC. तो ये वी यानी वोल्टेज वोल्ट्स में, ये वी वोल्टेज वोल्ट्स में AC, और ये ए जो है ये Ampere है। तो Ampere का मतलब होता है आप current इसमें देखेंगे, और ये स्ट्रेट लाइन और डॉट डॉट डॉट, इसका मतलब डीसी Ampere जो नापने की जगह है वो ये इसके आगे जो सीधी लाइन बनी हुई है, देखो यहां से लेकर यहां तक। तो अप्रोक्सीमेटली कितना current है उसके हिसाब से आप यहां से शुरू करते हैं। और यहां पे तो ये अगर बहुत माइनर current हो, एकदम बहुत कम हो तो इधर से, और ज्यादा current हो तो इस तरफ। मैक्सिमम जैसे हर इसमें अलग-अलग मैक्सिमम होता है, जैसे इस वाले में 10 Ampere मैक्सिमम है, लेकिन 10 Ampere वगैरह इतने छोटे सर्किट में नहीं होता, तो नॉर्मली 200 मिली एम्स या 20 मिली एम्स में हम इसको मूव करेंगे। देखिए इस तरह से, ठीक है। मान लीजिए मैंने 200 मिली एम्स में मैंने इसे मूव किया, तो अभी ये मिली एम्स में हमको बताएगा पहली बात तो, ठीक है। और ये ध्यान रखिए, अगर आप 10 एम्स पे इसको रख रहे हैं तो 10 एम्स का जो ये पॉइंट होता है ये दूसरा होता है। अगर आप 10 एम पे चेक कर रहे हैं, अगर आपको पता है कि बहुत ज्यादा current वाला सर्किट है तो आपको इसको यहाँ पे लगाना पड़ता है, यहाँ से निकाल के यहाँ पे। ये स्पेशली 10 एम्स के लिए बना होता है, ठीक है। अगर ये नहीं है तो फिर आपको नहीं लगाना, लेकिन अगर 10 एम्स ज्यादा वाला अगर आप यूज कर रहे हैं तो यहाँ लगाएंगे, अदरवाइज कम वाला आप उसके अलावा और कोई भी यूज कर रहे हैं तो ये आपका जो रेड वाला जो पॉइंट है वो आप यहाँ लगाएंगे इस तरीके से, ठीक है, ये पहली चीज हो गई। अब ये हमने यहाँ पे ऐसे रख दिया। अब current देखने के लिए होता क्या, देखिए जब आपने इसको current मोड में डाला है तो ये एमीटर बन गया है। वोल्ट मीटर से हम वोल्टेज देखते हैं। ये वाला यहाँ जो सारा है, यहाँ अगर आप रखेंगे तो डीसी वोल्ट मीटर बनता है, यहाँ आप रखेंगे तो एसी वोल्ट मीटर बनता है, और यहाँ रखेंगे तो ये डीसी एमीटर बन गया है। तो एमीटर को हमेशा सीरीज में लगाते हैं और वोल्ट मीटर को हमेशा पैरेलल में लगाते हैं, ये याद रखिए। तो जब ये वोल्टेज चेक करनी होती है तो हमेशा सर्किट के पैरेलल में हम ऐड करते हैं। पैरेलल मतलब जैसे इस रेजिस्टेंस के अराउंड वोल्टेज चेक करनी है तो इसके अराउंड हम ऐसे लगाते हैं, तो उसके पैरेलल में। लेकिन जब हमको current चेक करना होता है तो सीरीज में लगाते हैं। सीरीज का मतलब कि जो current आ रहा है वो इस केबल के थ्रू अंदर जाए और इधर से आके दूसरे में जाए, तो उसके लिए हमको क्या होता है, एक पॉइंट पे हमको सर्किट को निकालना पड़ता है इस तरीके से, ठीक है। तो अब देखिए मैंने सर्किट निकाल दिया, अभी मैंने ये सर्किट निकाल दिया है तो ये लाइट बंद हो गई है। अब हमको उसको इस तरीके से मैंने इस पॉइंट को इस पे जोड़ लिया और इस पॉइंट को अगर मैं इस पे लगाऊंगा तो सर्किट कंप्लीट होगा और जो current है वो इसके अंदर से घूम के ब्लैक वाले से वापस आके और इसमें जा रहा है। तो अब मैं इसको यहाँ टच करूंगा तो आप देख सकते हैं कि लाइट जल गई है और जो भी वोल्टेज है 6.2 मिली एम्प्स जो current है, सॉरी not voltage current, तो जो भी current है मींस माइनस six point two, six point three milli amps current दिखा रहा है। ये माइनस इसलिए दिखा रहा है कि ये उल्टी साइड लगाया है। अगर आपको करेक्ट current पता करना है तो इसे आप उल्टा कर लीजिए। और अभी देखिए मैंने इसे उल्टा किया तो आपको ये 6.2, तो ये 6.2 मिली एम्प्स आपको मिल गया है। तो इस तरह से आप डीसी का चेक करते हैं। एसी का भी बिल्कुल इसी तरह से चेक करते हैं, लेकिन उसमें दो चीजें आपको ध्यान रखनी है। पहली चीज जो है वो ये कि आपके multimeter में एसी चेक करने का होना चाहिए, जो कि इसमें नहीं है। देखिए voltage DC, voltage AC, ampere DC, यहां कहीं भी Ampere एसी नहीं है, इसमें नहीं है। तो उसके लिए जब भी आप, अगर आपको एसी का Ampere नापना हो तो आपको थोड़े से महंगे वाले सिस्टम जो है वो लेने पड़ते हैं। जैसे ये देखिए, ये एक सिस्टम है, आप यहां थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे तो देखिए 2 Ampere, 20 Ampere और 100 Ampere के आगे दोनों निशान लगे हैं। देखिए एसी का भी लगा है टिल्डा और डीसी का भी, डीसी का यानी स्ट्रेट लाइन और डॉट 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 तीन डॉट, तो ये 2 Ampere, 20 Ampere और 100 Ampere. तो इसमें आप एसी का current चेक कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इस तरह से आप उसे पहले एसी में लेके जाएंगे और फिर यहां पे देखेंगे कि ये डीसी है या एसी है। तो, तो अभी देखिए ये एसी दिख रहा है, आप इसे क्लिक करके डीसी में मूव कर सकते हैं, फिर क्लिक करके एसी में। तो जब AC current आपको चेक करना है तो ये एसी में रहना चाहिए। और फिर इसके जो ये दो नॉब हैं ये आप उसी तरह से, मान लीजिए अगर ये एसी सर्किट होता तो आप उसी तरीके से इस तरह से आप उसको सीरीज में लगाते। लेकिन ध्यान रखिए दोस्तों, एसी सर्किट जो हमारा ये वाला जो एसी होता है, आ, ये, ये अपने को बहुत ज़्यादा वोल्टेज होती है 220 से लेकर 250 वोल्ट के बीच में इसमें आती है। तो उसमें अगर आप ये लगा रहे हैं तो you have to be very careful. तो इसलिए उसमें शॉक लगने के बहुत चांस होते हैं। इसलिए ये इस तरह के जो जो multimeter होते हैं, इनको clamp-meter भी बोलते हैं, क्योंकि इसमें एक क्लैंप होता है। इस क्लैंप का बेनिफिट क्या होता है, देखिए ये मैं आपको समझाता हूँ। डीसी और एसी ये दोनों में आप यूज कर सकते हैं। तो जैसे मान लीजिए अभी मैं डीसी में मुझे देखना है, ठीक है, तो मैं पहले इसको देखिए अभी एसी में है, मैं इसको DC current में मैंने मूव कर दिया और ये टू Ampere पे है, ठीक है। तो अभी मैंने इसे यहां पे रख लिया, इसे मैं हटा देता हूं, ठीक है। और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है clamp-meter में कि आपको सर्किट को निकालना नहीं पड़ता है। आपका सर्किट जब कनेक्टेड है उसी सर्किट में आपको current नापने के लिए आपको क्या करना है, आपको इसे लेके और एक केबल, जैसे ये दो केबल आपको दिख रही हैं, तो एक केबल के अंदर अगर आप इस तरीके से डाल देंगे ऐसे, तो आपको जो है वो आपका डीसी का जो current है वो आपको यहां पे मालूम पड़ जाएगा कि इसके अंदर से कितना current फ्लो हो रहा है। तो ये आपको डीसी का current मालूम पड़ गया। तो ये clamp-meter में अच्छी बात ये होती है कि आपको सर्किट को अनप्लग नहीं करना पड़ता। जैसे आपको इस वाले से सर्किट को अनप्लग करके और फिर आपने सीरीज में जोड़ा था, यहां पे अगर clamp-meter है तो बहुत ईजी है, आप सीधा इस तरह से clamp-meter पे आप चेक कर सकते हैं और आपको आपका रीडिंग जो है वो clamp-meter पे मिल जाता है। तो इस तरीके से आप clamp-meter है तो बहुत आसान होता है current चेक करना, चाहे वो डीसी का हो चाहे वो एसी का हो, ठीक है। तो जैसे ये वाला जो सिस्टम है ये मेरे ख्याल से कुछ 700 कुछ रुपए का है और ये कुछ साढ़े चार हजार रुपए का है। तो थोड़ा महंगा होता है clamp-meter वाला जो है ये multimeter, लेकिन Ampere चेक करने में बहुत हेल्पफुल होता है। और इसमें आप एसी भी चेक कर सकते हैं और डीसी भी चेक कर सकते हैं। इस वाले में आप सिर्फ डीसी चेक कर सकते हैं। तो ये ध्यान रखिए, डीसी वाला जो सिस्टम है जिसमें आपके पास clamp-meter नहीं है तो आपको इसको बाहर निकाल के और फिर टेस्ट करना पड़ता है, और अगर clamp-meter है तो आपको सर्किट को खोलना नहीं पड़ता है, उसी सर्किट में ही आप इस तरीके से क्लैंप लगा के और आप वैल्यू चेक कर सकते हैं। तो ये हो गया आपका सिंपल एग्जाम्पल दोस्तों कि आप किसी भी सर्किट में current या Ampere कैसे चेक कर सकते हैं। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो give it a thumbs up and मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ऐसे ही वीडियो देखने हो तो ठीक है। चलिए बाय बाय।